नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो दोस्तों हमारी उन लोगों के लिए है जो टीचिंग प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं, या तो वो टीचर हैं या फ्यूचर में टीचर बनना चाहते हैं, क्योंकि आज की जो वीडियो है वो उनसे रिलेटेड है। कल ही Supreme Court ने एक डिसीज़न दिया है जिसमें कि उन्होंने B.Ed को प्राइमरी से बाहर कर दिया है और इसका असर आने वाले समय में पूरे देश में हमें देखने को मिलने आ, मिलने वाला है। खासकर बिहार में जो अभी लगभग पौने दो लाख टीचर्स की भर्ती होने जा रही है, उस पर हमें इसका सीधा सीधा असर देखने को मिलेगा। तो वीडियो में हम बात करेंगे डिटेल में Supreme Court का जो डिसीज़न है, जो जजमेंट आया है, उस जजमेंट की कॉपी है मेरे पास, जो कि मैं अभी आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा और डिटेल में हम उस जजमेंट को पढ़ेंगे और समझेंगे कि क्या-क्या पॉइंट्स उसमें बताए गए हैं, किस आधार पे B.Ed को प्राइमरी से बाहर किया गया है। इस डिसीज़न के दोस्तों आते ही जो B.Ed धारक हैं, जिन्होंने B.Ed कर रखा है, वो उससे बहुत ही दुखी हैं और जिन्होंने डीएड या BTC कर रखा है वो इससे काफ़ी खुश हो गए हैं। लेकिन बिहार में जो पौने दो लाख टीचरों की भर्ती होने जा रही है, जिसमें कि लगभग दस लाख लोग भी अपीयर होंगे, उनके भी फ्यूचर का सवाल है कि इससे आ, आ, उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा, उनकी भर्ती पे क्या असर पड़ेगा। तो इस वीडियो के लास्ट में हम उन पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं जो बिहार में जो अभी भर्ती होने जा रही है। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पर ये Supreme Court का जजमेंट है जो कि कल ही आया है और इसमें जो जून 2018 में एनसीटीई ने जो नोटिफिकेशन जारी किया था, जो कि B.Ed को प्राइमरी में एलिजिबल करने से रिलेटेड था, उसको उन्होंने कैंसिल कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। और इसमें उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि क्या क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से इनको प्राइमरी से बाहर किया जाना चाहिए। ये आप देख सकते हैं ये जो आ, केस है ये Devesh Sharma versus Union of India के नाम से है और इसके साथ कई सारे केसेस जुड़े हुए हैं जो कि लगभग लगभग इसी मैटर से रिलेटेड हैं। कुछ इसके सपोर्ट में कि भाई B.Ed को एलिजिबल कर किया जाए और कुछ इसके अगेंस्ट में है कि इनको बाहर किया जाए। तो इससे जुड़े कई सारे केसेस हैं वो इनको इसके इसके साथ ही जोड़ दिया गया है। बात करते हैं हम जजमेंट की, तो इसमें आप देख सकते हैं जो थर्ड पैराग्राफ है इसमें बात की गई है कि जो एनसीटीई है, एनसीटीई ने जो इनको पावर दी गई है दी गई है इसके तहत इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें कि इन्होंने क्या किया था, जो B.Ed डिग्री होल्डर्स हैं उनको एलिजिबल कर दिया था for the appointment of post of primary teacher class first to fifth. इसके अलावा हुआ क्या था कि जो Board of Secondary Education State of Rajasthan है, उन्होंने एक एडवर्टाइजमेंट इशू किया था 2021 को, जनवरी 11 जनवरी 2021 को, जिसमें कि उन्होंने राजस्थान टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि आर टी ई टी, जिसको कि कुछ लोग रीट भी कहते हैं, लेवल वन। इसमें उन्होंने क्या किया कि इन्होंने जो B.Ed डिग्री होल्डर्स थे उनको उन्होंने बाहर कर दिया। अब इसके अगेंस्ट क्या हुआ कि वहाँ पे जो ये देवेश शर्मा हैं, इन्होंने केस कर दिया, क्योंकि ये B.Ed होल्डर थे और इन्होंने केस कर दिया कि ये जो डिसीज़न लिया गया है, ये जो नोटिफिकेशन था अट्ठाईस जून 2018 का एनसीटी का, ये उसके अगेंस्ट है। तो इस बिहाफ पे उन्होंने केस कर दिया। अब हुआ क्या कि ये जो मैटर है ये गया कहाँ, राजस्थान हाई कोर्ट में गया। राजस्थान हाई कोर्ट में ये मैटर गया, जिसमें कि उन्होंने क्या कहा कि जो 11 जनवरी 2021 को जो जो आर टेट जो करने जा रहे हैं, जिसमें कि उन्होंने B.Ed को बाहर कर दिया है, वो गलत है, उसको उन्होंने क्वैश कर दिया। और इन्होंने कहा कि ये जो वायलेशन है, किसका वायलेशन है, एनसीटीई का वायलेशन है। अब हो सकता है आपको यहाँ पे मैटर लग रहा होगा कि ये तो B.Ed वालों के सपोर्ट में है, लेकिन इसके बाद जो जाता है तो इस पर डिटेल में चर्चा होती है। डिटेल में चर्चा होती है जिसमें कि जो डीएलएड होल्डर्स हैं, डीएलएड यानी कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, कुछ लोग इसको BTC कहते हैं, कई जगह इसको डाइट भी कहा जाता है, तो ये अलग-अलग नाम से बुलाया जाता है। तो जो डीएलएड होल्डर्स हैं उन्होंने क्या कहा कि ये देख सकते हैं, which was the only teaching qualification required for the teachers at primary level. तो जो डीएलएड होल्डर्स हैं वो चले गए कोर्ट और उन्होंने कहा कि ये जो B.Ed qualification जो एनसीटी ने दी है ये गलत है। प्राइमरी के लिए सिर्फ और सिर्फ कौन एलिजिबल है, जो कि डीएलएड होल्डर्स हैं। तो इस तरीके से कई तरह के रिट पिटिशंस आए। इसके बाद और भी कई सारे रिट पिटिशंस आए जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ बिहार, यूपी, अलग-अलग मैटर पे क्या है कि ये रिट पिटिशन आए हैं, जिसमें कि उन्होंने कहा कि कुछ ने कहा कि B.Ed को अलाउ किया जाना चाहिए और कुछ जो थे उसके अगेंस्ट थे कि भाई नहीं किया जाना चाहिए। तो क्या कुछ हुआ, अभी हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि एनसीटीई के बारे में। Hence, the question of law to be answered in this case is whether NCTE was right in including B.Ed qualification as an equivalent and essential qualification for appointment to the post of primary teacher. यानी कि यहाँ पे कोर्ट को सबसे बड़ा जवाब ये देना था कि क्या एनसीटी ने जो ये B.Ed qualification रखा है Primary Teacher के लिए, क्या ये सही है, क्या ये होना चाहिए या नहीं। दूसरी तरफ the Rajasthan High Court in the impugned judgment has quashed the notification date is this holding B.Ed candidates to be unqualified for the post of primary teacher. यानी राजस्थान हाई कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है जिसमें कि उन्होंने एनसीटी के नोटिफिकेशन को क्वैश कर दिया है, तो क्या वो सही है या नहीं, इसके बारे में भी बात इसमें की गई है जजमेंट में। इसके बाद क्या है, हम आगे बढ़ते हैं, ये चीज़ें हमारे काम की नहीं है, हम यहाँ आते हैं। इसमें देखिए, इसमें अब धीरे धीरे पॉइंट्स को पकड़ा जाएगा कि किस बिहाफ पे इस डिसीज़न को दिया गया है। सबसे पहले बात की गई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये लिखा है part three and part of the constitution as the conscience of constitution, free and compulsory education for children was a part of social vision of the framers of the constitution. जैसा कि आप सभी को पता है, पार्ट थ्री और पार्ट फोर जो है उसको क्या कहा जाता है, conscience of the constitution. Part three और पार्ट फोर आपको पता होगा फंडामेंटल राइट्स एंड डीपीएसपी, जिसमें कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन भी आ जाता है हमारा। और ये क्या है, ये एक सोशल विज़न है जो कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमर्स थे उन्होंने देखा था। इसके बाद इसमें बात की गई है कि in other words elementary education has to be of good quality and not just a ritual और फॉर्मेलिटी। इसमें आगे ये भी कहा गया है क्योंकि ये जो हमारा राइट टू एजुकेशन है ये भी एक फंडामेंटल राइट है और ये एक हमारा क्या है, ये सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं है, राइट टू एजुकेशन सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं है, ये क्या है, इसमें गुड क्वालिटी की बात की गई है कि good quality of education provide कराना भी उतना ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे धीरे धीरे पॉइंट ये बन रहा है कि गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात की गई है। कोर्ट ने ये माना है कि सिर्फ आरटीई होने से नहीं होता कुछ भी, कि आरटीई हो गया, आरटीई के साथ सिर्फ क्या है, गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी हमें प्रोवाइड की जानी है। साथ ही यहाँ पे रेफरेंस भी दिया गया है nineteen eighty six N E P, N P sorry national policy on education, जिसमें कि उन्होंने ये साफ साफ कहा था कि free and compulsory elementary education of satisfactory quality be given to all children up to the age of fourteen years, यानी कि चौदह साल तक के बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन के साथ साथ सेटिस्फैक्ट्री क्वालिटी एजुकेशन भी हमें देनी है। तो पॉइंट यहाँ पे ये निकल के आ रहा है कि सिर्फ और सिर्फ आरटीई नहीं, क्वालिटी एजुकेशन की भी बात की गई है और कोर्ट ने इसको बहुत ही सीरियस नोट लिया है कि क्वालिटी एजुकेशन की बात जो यहाँ पर की गई है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और इसमें हम ये आ, देखेंगे। In order to fulfil the above mandate right to education 2009 या राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 जो कि पार्लियामेंट द्वारा 20 अगस्त 2009 को पास हुआ था और 1/4/2010 से लागू हुआ था। इसमें जो एक्ट है इसमें ये क्लियरली कहा गया था कि सिर्फ फ्री और कंपलसरी एजुकेशन नहीं देना, बल्कि हमें क्या करना है, क्वालिटी ऑफ दिस एजुकेशन, हमें क्वालिटी एजुकेशन भी देना है। तो आरटीई में भी जब ये बात की गई है तो इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इस पॉइंट को यहाँ पे पकड़ा है कोर्ट ने।
इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा है कि as we can see the purpose behind bringing this path breaking legislation was not to complete the formality of free and compulsory elementary education. शब्दों को ध्यान से सुनिए किस तरीके से इसमें जजमेंट में क्लियरली कहा गया है कि फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन ये सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं है, but to make a qualitative difference in elementary education and to impart in a meaningful manner provisions like right to be admitted in a neighborhood school, no denial of admission and prohibition of physical punishment and mental harassments are some of the heartwarming provisions of the act. कहने का मतलब यह है कि जैसे कि नो डिनाइल ऑफ एडमिशन हो गया, prohibition of physical punishment, mental harassment, इस तरह की जो प्रोविजंस हैं ये क्यों हैं? ये क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बढ़ाने के लिए ही हैं। तो आरटीई भी सिर्फ एक फॉर्मेलिटी नहीं है, उसके साथ साथ गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी जुड़ा हुआ है। इसके बाद कोर्ट आगे बढ़ती है और इसमें देखिए जजमेंट में ये क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि ये जो आरटीई एक्ट है इसमें ये साफ-साफ लिखा था कि जो हम बात कर रहे हैं ना क्वालिटी एजुकेशन की, तो क्वालिटी एजुकेशन के लिए क्या-क्या चीज़ होनी चाहिए। क्वालिटी एजुकेशन के लिए होना चाहिए सबसे पहली चीज़ तो ये कि गुड इंफ्रास्ट्रक्चर हो, नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर हो। प्यूपिल टीचर रेशियो की बात की गई थी थ्री इज टू वन। इसके अलावा इसमें और क्या कहा, कहा गया था जो कि थर्ड पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कोर्ट का ध्यान इस पर स्पेशली गया है, absolute necessity of trained as well as qualified teacher, यानी कि ट्रेंड और क्वालिफाइड टीचर होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ये इसमें क्लियरली कहा गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसमें हम बात करेंगे, इस पॉइंट को हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे। इसमें क्या है कि कहा गया कि a good teacher is the first assurance of quality education in a school. Any compromise on the qualification of teacher would necessarily mean a compromise on quality of education. यानी कि आप यहाँ पे, अ, बात समझते हैं कि कोर्ट का रुख साफ है, वो उन्होंने ये कहा है कि गुड क्वालिटी होनी चाहिए टीचर्स में, उनकी हम, अ, क्वालिटी से क्या है कि समझौता नहीं कर सकते, क्योंकि टीचर्स की क्वालिटी से अगर हमने सम-, समझौता कर दिया तो इससे क्या होगा, जो एजुकेशन हम बच्चों को देंगे उस पर भी इसका असर पड़ेगा। और कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि आरटी का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम एक फॉर्मेलिटी कर दें कि सबको पढ़ाना है, पढ़ाने के साथ-साथ एक गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी देना है। तो यहाँ पे हमें ये चीज़ समझने की ज़रूरत है। आगे हम बढ़ते हैं, जिसमें कि यहाँ पे इन्होंने क्या रखा है, elementary education in India is at two levels. ये सभी को पता है, दो लेवल पे होते हैं। A is the primary level that is class first to fifth and B is the senior primary level that is six to eight. Presently we are only concern with the primary level of education. तो सिर्फ फर्स्ट टू फिफ्थ की बात की गई है इस जजमेंट में, ये भी हमें यहाँ पे समझना है। इसके अलावा हम ये देखते हैं अभी यहाँ पे कि section three twenty three, sorry section twenty three of the act is extremely important as it is not only provides as to who shall determine the qualification of teachers in a primary school but as to who can relax this qualification and for how long. अभी इस इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको पढ़िए। कोर्ट ने इस पॉइंट को भी सीरियसली लिया था, जिसमें कि सेक्शन 23 जो है एक्ट का, वो ये कहता है कि कौन जो क्वालिफिकेशंस हैं टीचर्स की कौन तय करेगा, ठीक है, कौन तय करेगा टीचर्स की क्वालिफिकेशन, और इस क्वालिफिकेशन में रिलैक्सेशन अगर मिलती है, कुछ होता है, तो वो भी कौन डिसाइड करेगा, और ये आ, कितने समय के लिए होगा या क्या जो भी है वो कौन तय करेगा, ये कौन बताता है, section 23 of the acts. अब यहाँ पे देखिए डिटेल में यहाँ पे एक सेक्शन 23 बता रखा है कि इसमें सारा अपॉइंटमेंट हो गया या टर्म एंड कंडीशंस हो गई of the service of the teachers. आइए हम आगे बढ़ते हैं और हम एक बार जो मेन पॉइंट हमारा हम उसको पढ़ते हैं। इसमें देखिए, इसमें जो यहाँ पे क्या रखा है, sub section first of section 23 is the provision where the academic authority, यहाँ पे अकेडमिक अथॉरिटी का मतलब एनसीटीई से है, has been empowered to prescribe qualification for teachers in elementary education. Subsection 2 of section 23 empowers the central government to relax the minimum qualification prescribed by the academic authority under certain circumstances for a limited period. इस पॉइंट को मैं समझा दूं, यहाँ पे क्लियरली कह रखा है कि सेक्शन 23 का जो फर्स्ट सब सेक्शन है उसमें क्लियरली कह रखा है जो अकेडमिक अथॉरिटी यानी कि एनसीटीई है उसको ये अथॉरिटी दी गई है, वो डिसाइड करेगी कि क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए टीचर्स के लिए। इसके अलावा इसमें सब सेक्शन 2 में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो चाहे तो रिलैक्सेशन इसमें दे सकती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखिएगा। आगे हम देखेंगे कि इसका क्या असर पड़ता है जजमेंट पे। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ पे बात करते हैं। हाँ, एक चीज़ हम थोड़ा सा और डिस्कस करना चाहेंगे। यहाँ पे ये कह रखा है द अबव नोटिफिकेशन, जो कि 23/8/2010 का है, 23/8/2010 का जो नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं वो ये वाला नोटिफिकेशन है। इस नोटिफिकेशन में क्वालिफिकेशन बता रखी है, मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप इसको देखते हुए जाइए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या हो सकती है। हालांकि मैं आपको बता देता हूँ मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको पता है ये 2010 के अकॉर्डिंग है, जो 2010 में एनसीटीई ने नोटिफिकेशन जारी किया था उसमें उन्होंने ये क्वालिफिकेशन डिसाइड की थी, जिसमें कि उन्होंने BEd को, BEd as a qualification for the appointment to the post of primary school teacher was not there, मतलब इनको अलाउ नहीं किया गया था। जो इनिशियल, जो ओरिजिनल जो एनसीटीई का जो नोटिफिकेशन था उसमें BEd को अलाउ नहीं किया गया था, लेकिन बाद में क्या हुआ, this notification was amended but BEd was never included till the impugned notification dated 2018। यानी कि बाद में भी कुछ अमेंडमेंट्स हुए, लेकिन 2018 तक BEd को अलाउ नहीं किया गया। लेकिन 28 जून 2018 को जो नोटिफिकेशन आया उसमें BEd को अलाउ कर दिया गया फॉर द क्लास। एक चीज़ और यहाँ पे हम देखते हैं, ये वो ये है कि it must be emphasize that the pedagogical, pedagogical approach required for a teacher at primary level is in some manners unique. There are initial formative years where a student has just stepped inside a classroom and therefore needs to be handled with care and sensitivity.
इसमें साथ में ये भी लिख रखा है, a candidate who has a diploma in elementary education is trained to handle students at this level as he has undergone a pedagogical course specifically design for this purpose. इस पॉइंट को समझिए ध्यान से, इसमें क्लियरली क्या रखा है कि जो फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए जो टीचर्स होते हैं, जो हम Primary Teachers कहते हैं, खासकर जो डीएलएड करते हैं, वो उनके जो कोर्सेज होते हैं वो इस तरीके से डिज़ाइन किए जाते हैं कि वो जो बच्चे के जो इनिशियल स्टेज होता है, उनके पेडागॉजिकल जो डेवलपमेंट्स होते हैं, उनके अप्रोचेस होते हैं, उनके साइकोलॉजी होती है, उनको वो समझ सकें। B.Ed के जो कोर्सेज होते हैं वो इससे डिफरेंट होते हैं, वो हायर सेकेंडरी है ना या सेकेंडरी लेवल के होते हैं, जो कि बिल्कुल भी जो छोटे बच्चे होते हैं फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए उनके हिसाब से नहीं होती। ये कोर्ट ने इस चीज़ को यहाँ पे माना है। यहाँ पे ये कहा गया है कि जो कोर्सेज जो होते हैं, जो प्राइमरी के लिए जो डिज़ाइन किए जाते हैं, वो B.Ed वाले कोर्स से बहुत ही डिफरेंट होते हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और इस पॉइंट्स को और अच्छे समझते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हम, देखिए यहाँ पे एक पॉइंट ये भी आ, समझने की ज़रूरत है। A person who has a B.Ed qualification has been trained to impart teaching to secondary and higher secondary level of student. He is not expected to impart training to primary level student. तो यहाँ पे बात क्लियरली जजमेंट में लिखा है कि अगर कोई पर्सन B.Ed qualification रखता है तो उसको ट्रेन किया जाता है किस लिए, सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी लेवल के लिए, और हम उसको ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो प्राइमरी लेवल के स्टूडेंट्स को भी उसी हिसाब से पढ़ा पाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो है यहाँ पे कही गई है। आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पे एक पॉइंट और यहाँ पे मेंशन किया गया है, it is clear that B.Ed course is not design for teaching at primary level. तो यहाँ पे अभी B.Ed कोर्स की बात की जा रही है, अभी B.Ed के जो candidates हैं वो एलिजिबल है यानी वो बाद में देखेंगे। पहले B.Ed कोर्स, कोर्स को एनालाइज किया जा रहा है कि कोर्स जो है वो इनके लिए एलिजिबल है या नहीं, वो किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। आगे बढ़ते हैं अब हम। इस पॉइंट को हमें समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसमें आप ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, B.Ed is not a qualification for teachers at primary level of schooling. The pedagogical skills and training required for a teacher at primary level is not expected for a B.Ed trained teacher. They are trained to teach classes at higher level, post primary, secondary and above. For primary class level, for class first to fifth, training to D.El.Ed. Training is D.El.Ed or what is known as Diploma in Elementary Education. It is a D.El.Ed training course which is designed and structured to impart skills in a teacher who is teach primary level of student. तो यहाँ पे आप इस चीज़ को समझ रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है। साथ में यहाँ पे देखिए कितने साफ शब्दों में ये कहा गया है, by implication the inclusion of B Ed as a qualification amounts to lowering down the quality of education at primary level. Quality of education which was such an important component of the entire document elementary education movement in this country which we have discussed in the preceding paragraph of this order. कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ पे बात साफ साफ कह दिया है कि जो B.Ed की जो qualification है वो Primary teachers के लिए नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जो B.Ed course करके आते हैं उनके पेडागॉजिकल स्किल्स जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। हम उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो प्राइमरी में भी उसी स्किल्स के साथ बच्चों को पढ़ा पाएँ। वो जो स्पेशल डिज़ाइन किए जाते हैं वो सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी इनके लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी लिखा है कि अगर हम B.Ed को इंक्लूड करते हैं प्राइमरी में तो इससे क्या होगा, जो क्वालिटी एजुकेशन की हम बात कर रहे हैं वो क्वालिटी एजुकेशन घटने लगेगी। तो आपने देखा किस तरीके से Supreme Court ने स्टार्टिंग में इस पॉइंट को पकड़ा कि आर टी एक्ट केवल और केवल फॉर्मेलिटी नहीं है, गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की बात करता है। और गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन कैसे आएगा? जब हम जो सूटेबल candidates हैं, जो सूटेबल टीचर्स हैं, ट्रेंड टीचर्स हैं, उनको हम लेकर आएँगे। और ट्रेंड टीचर्स को हम कैसे लाएँगे? जो स्पेशली जो कोर्स डिज़ाइन किए जाते हैं Primary टीचर्स के लिए जो कोर्स डिज़ाइन किए जाते हैं, जो सेकेंडरी टीचर्स के लिए कोर्स डिज़ाइन किए जाते हैं, उनको ध्यान में रखकर Primary टीचर्स के लिए जो डी एल एड कोर्सेज होते हैं वो डी एल एड उनके जो पेडागॉजिकल स्किल्स होते हैं वो छोटे बच्चों के हिसाब से होते हैं और वो इसीलिए छोटे बच्चों को अच्छे से वो हैंडल कर सकते हैं। वहीं जो B.Ed कोर्सेज होते हैं वो बड़े बच्चों के लिए होते हैं और वो उनको अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। अगर हम B.Ed वालों को प्राइमरी में लेकर आएँगे तो इससे क्या होगा, जो प्राइमरी एजुकेशन की क्वालिटी है उस पर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, जो क्वालिटी है वो डाउन हो जाएगी। ऐसा कोर्ट ने इस चीज़ को यहाँ पे माना है। यहाँ पे दोस्तों हमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और समझने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए क्लियरली लिख रखा है, the inherent pedagogical weakness in B.Ed course for primary classes is well recognized and it is for this reason that it is impugned notification itself. It is provided that B.Ed trained teachers will have to undergo a 6-month training in elementary classes within the first 2 years of their appointment. यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कोर्ट ने इस पॉइंट को भी पकड़ा है कि जो 28 जून 2018 का जो नोटिफिकेशन आया है एनसीटी में, जिसमें कि उन्होंने ये बात कह रखी है कि B.Ed Primary के लिए तो एलिजिबल हैं, लेकिन उनको क्या होगा कि जैसे ही वो प्राइमरी में अगर अपॉइंट होंगे तो अपॉइंट होने के विद इन 2 ईयर्स उनको एक 6 मंथ का ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा। तो कोर्ट ने इस पॉइंट को यहाँ पे सामने रखा है कि अगर आप किसी B.Ed टीचर से ब्रिज कोर्स करा रहे हैं, इसका मतलब आप खुद ये बात मान रहे हैं कि जो B.Ed कोर्स है वो सफिशिएंट नहीं है प्राइमरी के लिए, सूटेबल नहीं है प्राइमरी के लिए, इसीलिए उनको 6 मंथ का कोर्स कराया जा रहा है। कोर्ट ने इस पॉइंट को माना। आगे बढ़ते हैं।
आगे दोस्तों हम बढ़ते हैं और उसमें हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ कोर्ट ने समझी है, वो ये है जहाँ पे आप, यहाँ पे आप मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें लिखा है the sequence of event which are now well established by the document which are placed before the Rajasthan High Court and before this court make it clear that the decisions to include B.Ed as a qualification was apparently triggered by a letter of Commissioner of KVS who made a request that since in the primary classes of central schools sufficient number of trained diploma holders are not available, they may be permitted to appoint B.Ed qualified teachers who are readily available. The ministry takes cognizance of this letter, meeting are held, and ultimately it directs NCTE to appoint B.Ed trained teachers not just in central school but in primary school throughout the country, which would include state-run schools. The sequence of how it happened it as under. कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि कोर्ट ने इस बात को माना कि ये जो नोटिफिकेशन आया था एनसीटी का, ये सडनली नहीं था। ये शुरुआत कहाँ से होती है? शुरुआत होती है केवीएस के जो कमिश्नर रहे हैं उनके एक लेटर से। कौन से लेटर से? जिसमें कि वो जो सेंट्रल स्कूल्स होते हैं केवीएस, उनमें ये कहा था कि सफिशेंट टीचर्स उनको नहीं मिलते प्राइमरी के लिए जिन्होंने कि डिप्लोमा कर रखा हो। तो इसलिए उन्होंने क्या कहा कि आप हमें छूट दे दें, हमें अलाउ कर दें कि हम क्या करें, जो B.Ed जिन्होंने कर रखा है उसको हम प्राइमरी में अपॉइंट कर सकें। और जब मिनिस्ट्री को जब ये लेटर मिला तो उन्होंने इस चीज़ को संज्ञान में लिया और उन्होंने ये डिसाइड किया कि ये सिर्फ सेंट्रल स्कूल में ही क्यों, हम बाकी स्कूल्स में भी तो कर सकते हैं कि जो B.Ed जिन्होंने कर रखा हम उनको प्राइमरी में डाल दें। और रीज़न क्या दिया कि सफिशेंट टीचर्स नहीं है, प्राइमरी में सफिशेंट टीचर्स नहीं है। डिप्लोमा धारक जो होते हैं प्राइमरी में डीएलएड कर किया है जिन्होंने या BTC किया है, उनकी संख्या बहुत कम है, वैकेंसीज खाली रह जाती हैं, इसलिए B.Ed वालों को हम अलाउ कर दें। इस बिहाफ पे क्या था कि जो मिनिस्ट्री है, central ministry education HRD ministry थी उस वक्त, उन्होंने ये डिसीज़न लिया और डायरेक्शन दिया एनसीटी को कि आप जो ये है नोटिफिकेशन जारी कीजिए जिसमें आप B.Ed को अलाउ कर दीजिए। उसके बाद एक मीटिंग होती है और उस मीटिंग में ये सारी डिसीजंस लिए जाते हैं और धीरे-धीरे एक के बाद एक, अ, अ, जो, अ, मीटिंग्स होती है जिसमें कि फाइनली ये डिसीजन निकल के आता है, B.Ed को अलाउ कर दिया जाता है। यहाँ पे दोस्तों हमें एक चीज़ और समझने की ज़रूरत है। आप देखेंगे यहाँ पे ये बात मेंशन कर रखी है, the sequence of event shows that what started as an exercise for consideration of B.Ed qualified candidates as teacher for primary classes in central school was expanded to include all primary school throughout the country. The Apparent reasoning given is that B.Ed qualified teachers are better suited for appointment as teacher in primary school as they have higher qualification, as they have higher qualification and as such they should be appointed as teacher in all primary school. And another reason for doing this is the dearth of qualified TT candidates. यहाँ पे सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि कोर्ट ने इस पॉइंट्स को पकड़ा है कि सरकार ने जो ये अलाउ किया BEd को प्राइमरी में, इसके लिए उन्होंने क्या रीज़न दिया? इसके लिए उन्होंने एक रीज़न तो ये मैंने आपको जैसा बताया शॉर्टेज ऑफ टीचर्स प्राइमरी में कि वैकेंसीज खाली चली जाती हैं। दूसरा रीज़न था कि भाई क्योंकि BEd जो होल्डर्स होते हैं वो जनरली क्या होता है, वो ग्रेजुएट होते हैं, ग्रेजुएशन के बाद ही BEd होती है, और जो डीएलएड हो गया या BTC हो गया ये जनरली ट्वेल्थ के बाद हो जाती है। तो इसमें गवर्नमेंट ने ये गवर्नमेंट ने ये रीज़न दिया कि जो ये BEd हैं ये, ये क्या है कि ज़्यादा क्वालिफाइड हैं, इनके पास हायर qualification है और इस बेस पे इन ये जो हैं ये ज़्यादा सूटेबल हैं प्राइमरी के लिए, ये रीज़न दिया। एक रीज़न और दिया जिसमें कि उन्होंने कहा कि जो टीईटी candidates हैं यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जो क्वालिफाई करते हैं उनकी भी कमी है, क्योंकि आपको पता है सीटेट का रिज़ल्ट हो गया या बाकी जो टीचर स्टेट जो लेती है अपने अपने टेट्स, उसमें रिज़ल्ट जनरली बहुत कम होता है, खासकर सीटेट में तो बहुत ही कम होता है, छः से सोलह परसेंट के बीच। इससे क्या हुआ कि उनकी कमी हो गई है प्राइमरी में, और BEd वालों को अगर हम अलाउ करते हैं तो जो ये कमी है वो दूर हो जाएगी। कोर्ट ने कहा कि ये भी बात बिल्कुल ही इलॉजिकल है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है but this logic does not hold good when B.Ed as a qualification has not pass the basic pedagogical threshold for the teaching primary classes. उन्होंने कहा कि ये बात बिल्कुल ही इलॉजिकल है। क्यों? क्योंकि उनका कोर्स ही नहीं है प्राइमरी के लायक। अब जब उनका कोर्स ही नहीं है प्राइमरी के लायक, उनके पास वो पेडागॉजिकल स्किल्स ही नहीं है, तो आप उनको कैसे प्राइमरी में अलाउ कर सकते हैं? ये कोर्ट ने इस चीज़ को माना है। यहाँ पे दोस्तों एक पॉइंट और समझने की जरूरत है। यहाँ पे साफ साफ कह रखा है the decision of the NCTE to include B.Ed as a qualification for teachers in primary school seems arbitrary, unreasonable and in fact has no nexus with the object sought to be achieved by the act, that is Right to Education Act, which is to give to children not only free and compulsory education but also quality education. यानी कि यहाँ पे कोर्ट ने ये बात साफ साफ माना है कि एनसीटीई ने जो डिसीजन दिया है ये आर्बिट्ररी है, अनरीजनेबल है, और इसका जो ये आ, हम बात करें ना क्वालिटी एजुकेशन इससे इम्प्रूव होगी, इससे कोई लेना देना नहीं है, ये सब बेकार की बातें हैं। कोर्ट ने इस पॉइंट को यहाँ पे समझा है। आगे कोर्ट ने ये भी कहा है कि In our opinion NCTE was not just was not justified in including B.Ed as a qualification for appointment to the post of primary teacher level 1, a qualification it had so far consciously kept out of eligibility requirement. The Rajasthan High Court, by way of impugned judgment, had rightly struck down the notification dated this, जो कि 28 जून 2018 का है। यानी कि यहाँ पे कोर्ट ने कह रखा है कि हमारे ओपिनियन में ये है कि जो एनसीटीई ने जो B.Ed को इंक्लूड किया है वो जस्टिफाइड नहीं किया जा सकता, उनकी अपॉइंटमेंट Primary Teachers के लिए सही नहीं है। और राजस्थान हाई कोर्ट ने जो ये, अ, जो एनसीटीई का जो नोटिफिकेशन स्ट्रक डाउन किया था वो भी बिल्कुल ठीक था, ऐसा कोर्ट ने कहा है। यहाँ पे दोस्तों हमें एक, अ, चीज़ और समझनी पड़ेगी। जजमेंट में ये बात मानी गई है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है in any case, in any case is the final authority in dealing, uh, in dealing as to what qualification has to be there for teachers and NCTE is bound to follow the directions to the central government in this regard. और ये क्लियरली यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो, अ, जो ये सेक्शंस हैं, जो ये सेक्शंस है ना, सेक्शन 12A एंड सेक्शन 29, ये जो एनसीटीई एक्ट है उसमें जो ये दोनों सेक्शंस हैं, इसमें बात क्लियरली कह रखी है कि एनसीटीई जो है वो बाउंड है सेंट्रल गवर्नमेंट के डिसीजन को मानने के लिए, और जो फाइनल जो, अ, अथॉरिटी है जो डिसाइड करेगी कि क्या क्वालिफिकेशन होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट ही है, और एनसीटीई जो है वो बाउंड है उस डिसीजन को मानने के लिए। ये क्लियरली सेक्शन, अ, सेक्शन 12A और सेक्शन 29 में कहा गया। ये कोर्ट ने भी इस बात को माना है, लेकिन कोर्ट ने आगे भी कुछ कहा है जिसको कि हमें जानना बहुत ज़रूरी है। अभी हम देखते हैं आगे। यहाँ पे देखिए कोर्ट ने बात भी, ये बात भी लिखी है साथ में, the NCTE is bound to follow the direction of the central government in this regard and the direction in this, in the present case was to include B.Ed as a qualification for teacher in primary school, which has been done by NCTE through notification dated this. तो यहाँ पे कोर्ट ने माना है कि जो यहाँ पे कोर्ट ने ये बात मानी है कि जो एनसीटीई है वो, अ, बाउंड है किस चीज़ के लिए, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी, अ, डायरेक्शंस होते हैं उनके लिए, और क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ही डायरेक्शन दिया है कि आप B.Ed को अलाउ करिए प्राइमरी में, तो इस आधार पे एनसीटीई ने इसको अलाउ किया है। अब आगे आप देखेंगे यहाँ पे, अ, कोर्ट ने ये बात कह रखी है, We have absolutely no doubt in our mind that policy decision of the government should normally should normally not be interfered with by a constitutional court in exercise of its power of judicial review. At the same time, if the policy decision itself is contrary to the law and it in and is arbitrary and irrational, powers of judicial review must be exercised. यहाँ पे कोर्ट ने क्या रखा है कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि सेंट्रल गवर्नमेंट है या गवर्नमेंट जो भी पॉलिसी डिसीजन लेती है उसमें कोर्ट को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन लेकिन अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि जो पॉलिसी डिसीजन है वो अपने आप में कॉन्ट्रेरी है या आर्बिट्रेरी है या इरेशनल है, तो कोर्ट को पावर मिली है जुडिशियल रिव्यू की, और जुडिशियल रिव्यू के तहत कोर्ट जो है वो ऐसे डिसीजन को देख सकती है। ये यहाँ पे बात, यहाँ पे कोर्ट ने ये भी माना है the decision whether to include or exclude B.Ed as a qualification for teacher in primary school is an academic decision which has to be taken after proper study by the academic body, that is NCTE, and should be better left to the expert body. But as we have seen, the decision to include B.Ed as a qualifi-, uh, as a qualification is not an independent decision, is not an independent decision of NCTE, but it was the decision of the central government, and NCTE was simply directed to carry out for that being a direction under section 29 of NCTE Act, a direction NCTE followed. कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे कोर्ट ने ये बात कहा गया है, अ, कोर्ट ने ये बात मानी है कि जो, अ, Primary Teachers के qualification से रिलेटेड जो भी बात है वो एक एकेडमिक डिसीजन है, और ये प्रॉपर जो एकेडमिक बॉडी है, खासकर जैसे एनसीटी एक एकेडमिक बॉडी है, तो उनकी जो एक्सपर्ट टीम होगी ये उनको डिसीज़न लेना चाहिए कि क्या qualification होनी चाहिए टीचर्स की। लेकिन जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पे जो एनसीटी का जो, अ, डिसीज़न रहा है वो एक इंडिपेंडेंट डिसीज़न नहीं है। ये डिसीज़न क्या है? ये डिसीज़न ये सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्शन पे लिया गया है। तो इसलिए क्या है कि जो सेक्शन 29 जो एनसीटी एक्ट है उसको फॉलो करते हुए एनसीटी ने इस, अ, डिसीज़न को लिया। यहाँ पे दोस्तों एक बात और कही है कोर्ट ने, यहाँ पे कोर्ट ने क्या रखा है कि, अ, but without getting into this argument, even, uh, presuming for the sake of argument that the decision taken at the central, uh, at the government level to include B.Ed as a qualification for teacher at primary level is a policy decision, we must say that this is decision is not correct and it is contrary to the purpose of the act. यहाँ पे ये बात साफ की गई है, अ, कोर्ट के द्वारा कि अगर हम ये माने कि ये गवर्नमेंट का अपना पॉलिसी डिसीज़न है कि B.Ed को इंक्लूड करना है या नहीं करना है Primary Teachers, अ, के लिए, तो ये बेशक पॉलिसी डिसीजन हो सकता है गवर्नमेंट का, लेकिन हमें जो है ये पॉलिसी डिसीजन ये बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है। ये जो एक्ट है, जो आर टी एक्ट है, ये उसके बिल्कुल ही कॉन्ट्रेरी है। जो आर टी एक्ट का जो मेन उद्देश्य है, जो पर्पज़ है, ये बिल्कुल उसके कॉन्ट्रेरी है। और ये जो हमारा जो फंडामेंटल राइट है, जो हमारा फंडामेंटल राइट है, जो आर्टिकल 21 ए, ये इसके जो स्पिरिट है उसके भी अगेंस्ट है, ऐसा कोर्ट ने इस बात को माना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कोर्ट ने बात लिख रखी है कि under these circumstances we have no hesitation to say that notification has rightly been quashed and the decision of the division bench of the Rajasthan High Court has to be upheld. यानी कि कोर्ट ने बात मानी है कि जो नोटिफिकेशन क्वैश किया गया था राजस्थान हाई कोर्ट द्वारा वो बिल्कुल ठीक है, और ये जो बात की जा रही है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, the only logic given by the central government to include B.Ed as a qualification is that it's a higher qualification, ये गलत है कि भाई B.Ed हायर qualification है इसलिए हम B.Ed को प्राइमरी में अलाउ कर दें, ये गलत है, ऐसा कोर्ट ने इस बात को माना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कोर्ट ने बात कही है कि in our considered opinion therefore the direction of the central government dated this culminating in the notification dated this of the NCT are violative of the principle as laid down in the RT Act। यानी कि RT Act का वॉयलेशन बताया है NCT का जो नोटिफिकेशन था जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्शन के बाद आया था वो बिल्कुल ही गलत है और ये वॉयलेटिव है। किस चीज़ का वॉयलेशन है? RT Act का। तो इस तरीके से इन्होंने कहा है कि ये जो क्वालिटी एजुकेशन की हम बात करते हैं ये उसके अगेंस्ट है। साथ ही साथ दोस्तों सरकार ने, कोर्ट ने ये भी माना है कि जो पूरा एक्सरसाइज है, जो पूरा प्रोसेस था जो फॉलो किया गया है, ये भी फ्लॉड है, मतलब कि गलत है। ये तरीका जो था ये एक इंडिपेंडेंट डिसीज़न नहीं था एनसीटी का, जो कि उसको एक बहुत ही विचार विमर्श के बाद लेना चाहिए था, लेकिन उसने क्या किया, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्शंस को फॉलो किया और इस तरीके से जो हम बात करते हैं क्वालिटी एजुकेशन की, जो हमारा मेन पर्पज़ है, उससे वो अलग चली गई। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट में कोर्ट ने ये बात साफ साफ कह दिया है, consequently the appeals are dismissed and the judgment dated this of the Rajasthan High Court is upheld. The notification dated this यानी कि 26 जून 2018 is hereby quashed and set aside. The writ petitions and all pending applications stand disposed in light of the above order. यानी कि यह बात क्लियर कह दी गई है कि 28 जून 2018 को जो एनसीटी का ऑर्डर आया था वो बिल्कुल ही गलत है और कोर्ट ने उसको क्वैश कर दिया है, सेट असाइड कर दिया है। तो इस तरीके से कोर्ट ने काफ़ी सोच समझ के ये डिसीजन को इस तरीके से आपने देखा कि किस तरीके से जो Supreme Court है उन्होंने डिसीज़न दिया है और इस पूरे डिसीज़न में, जजमेंट में उन्होंने जो B.Ed को है प्राइमरी से बाहर कर दिया।
दोस्तों लिया है।
एक बार मैं आपको शॉर्ट में वो डिसीज़न फिर से रिवाइज़ कराऊंगा कि हमने क्या बात की, इस डिसीज़न में क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ तो कोर्ट ने ये माना कि जो हमारा राइट टू एजुकेशन है, जो कि फंडामेंटल राइट है, ये एक फॉर्मेलिटी नहीं है। हमें फंडामेंटल राइट में गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की भी बात करनी है और गुड क्वालिटी ऑफ एजुकेशन तभी आएगा जब एक ट्रेंड और क्वालिटी टीचर्स अपॉइंट किए जाएंगे। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी माना कि जो प्राइमरी के लिए जो क्वालिफिकेशंस थी एनसीटीई की ओरिजिनल नोटिफिकेशन में, उसमें कभी भी B.Ed को अलाउ नहीं किया गया था। और इसके बाद उन्होंने ये भी माना कि जो कोर्स डिज़ाइन किए जाते हैं B.Ed वालों के लिए और डीएलएड वालों के लिए, वो बहुत ही डिफरेंट होते हैं। B.Ed वाले जो कोर्स डिज़ाइन किए जाते हैं वो मेनली सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी के लिए होते हैं और जो डीएलएड वाले होते हैं वो फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए होते हैं, जिसमें कि पेडागॉजिकल स्किल्स, साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग बच्चों की बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। कोर्ट ने ये बात मानी कि जो व्यक्ति B.Ed करके प्राइमरी में पढ़ाने आ रहा है उसको उसमें वो पेडागॉजिकल स्किल्स नहीं होंगी जो कि एक Primary Teachers होने के ज़रूरी हैं। और कोर्ट ने ये बात खुद कही कि ये बात इससे भी साबित होती है कि एनसीटीई ने जो 2018 में नोटिफिकेशन जारी करके B.Ed को अलाउ किया और साथ में ये कंडीशन भी रखी कि छः महीने का ब्रिज ब्रिज कोर्स आपको दो साल के अंदर करना होगा, ये साफ साफ इस बात की ओर इशारा करता है कि आप भी इस बात को समझते हैं कि B.Ed के लिए जो कोर्स होता है वो कहीं ना कहीं बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है प्राइमरी के लिए। ये बात इन्होंने मानी। इसके बाद दोस्तों कोर्ट ने इस पॉइंट को भी समझा कि जो प्रोसेस फॉलो किया गया था, जिसमें कि सेंटर्स की तरफ से डायरेक्शन दिए गए थे एनसीटीई को कि आप B.Ed को अलाउ करो, हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट इसके लिए ऑथोराइज है, वो ऐसा कर सकती है क्योंकि ये एक्ट में ही मेंशन है, लेकिन कोर्ट ने इस बात को भी समझा कि एनसीटीई जो है एक एकेडमिक बॉडी है, उनके पास एकेडमिक एक्सपर्ट्स होते हैं। जब वो ऐसे डिसीज़न ले रही है तो उनको अपना एकेडमिक एक्सपर्ट टीम जो है वो बनाई जानी चाहिए थी, उनसे भी डिसीजन उनसे भी कंसिडरेशन किया जाना चाहिए था, लेकिन एनसीटीई ने डायरेक्ट सेंटर के डिसीज़न को माना। हालांकि कोर्ट ने कहा कि एनसीटीई के ऊपर सेंटर के डायरेक्शन जो होते हैं वो बाइंडिंग होते हैं, उनको मानना ही पड़ता है। लेकिन कोर्ट ने ये भी कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट के डिसीज़न जो होते हैं वो सिर्फ ये कहकर कि पॉलिसी डिसीज़न है, हम कोर्ट जो है वो उसको जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं, हम देख सकते हैं कि क्या ये डिसीज़न आर्बिट्ररी या अनरीजनेबल तो नहीं है, इरेशनल तो नहीं है। इस आधार पे कोर्ट ने इस चीज़ को एग्जामाइन किया और ये चीज़ें पाई। साथ में साथ साथ के साथ दोस्तों कोर्ट ने इस बात को भी समझा कि जो जो गवर्नमेंट का आर्ग्यूमेंट था कि B.Ed को प्राइमरी में इसलिए हम अलाउ कर सकते हैं क्योंकि उनके पास हायर qualification होती है, वो ग्रेजुएट होते हैं, ये बिल्कुल भी इस बात की तरफ इशारा नहीं करता कि उनके पास पेडागॉजिकल स्किल्स भी आ जाएंगी। तो इस पॉइंट्स के आधार पे कोर्ट ने डिसीज़न लिया और B.Ed वालों को इससे बाहर कर दिया। अब दोस्तों मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये है कि बिहार शिक्षक की जो भर्ती चल रही है इस पर क्या असर होने वाला है। तो बिहार शिक्षक की जो भर्ती चल रही है इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको सभी को पता होगा पौने दो लाख वैकेंसीज हैं और इसका एग्ज़ाम भी जल्दी चौबीस पच्चीस छब्बीस, सत्ताईस शायद चार या पाँच डेट्स हैं, इनमें ये कंडक्ट किया जाएगा। लगभग अभी से दस से पंद्रह दिन का समय है। Supreme Court का जजमेंट क्लियर आ चुका है और जैसे ही जजमेंट आ गया ये एप्लीकेबल भी हो जाएगा। अब दोस्तों Supreme Court के जजमेंट में ये बात कहीं भी नहीं लिखी कि ये रेट, ये रेट्रोस्पेक्टिवली इफेक्टिव होगा या आने वाले समय से। रेट्रोस्पेक्टिवली का मतलब होता है कि पुराने डिसीजंस, पुराने जो भी जितने भी भर्ती हुए उन पर भी लागू हो, ऐसा कहीं नहीं लिखा। तो पहली चीज़ दोस्तों, क्या B.Ed वाले इस वैकेंसी में भी एलिजिबल, जो अब एग्ज़ाम होने वाला है, क्या वो अब इसमें एलिजिबल रहेंगे या नहीं रहेंगे, ये पूरी तरीके से जो बिहार सरकार है उस पर डिपेंड करेगा। अगर बिहार सरकार चाहे तो वो इस डिसीज़न के खिलाफ दोबारा से Supreme Court में जा सकती है, अगर वो चाहती है कि बी ए B.Ed वाले इसमें अपीयर हों। अगर वो नहीं चाहेगी तब भी आ, वो चाहेगी तो एक नया नोटिफिकेशन जारी करके Supreme Court के डिसीज़न को मानते हुए वो जो डायरेक्शंस जो Supreme Court ने स्पष्ट किए हैं उसको वो फॉलो कर सकती है। तो इस पे क्या है कि सेंटर Supreme Court का जजमेंट आने के बाद ऐसा नहीं है कि एकदम से सब कुछ अभी ही बदल जाएगा। ये आने वाली भर्ती से ही मेन एक मेनली लागू होगा। जो जो भी अब नई भर्ती आएगी उसमें तो B.Ed वाले बाहर हो ही जाएंगे। लेकिन अगर मान लीजिए इसके अगेंस्ट फिर से पिटिशन डाली जाती है तो Supreme Court अगर चाहे तो दोबारा से अपनी डिसीज़न पे स्टे लगा के उसको दोबारा से रिव्यू कर सकती है। लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर। प्रेजेंट में क्या होगा, आने वाले कुछ दिन में ही आपको पता चल जाएगा कि सरकार का रुख इस पर क्या होने वाला है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, जिन्होंने अप्लाई कर दिया है अगर वो दोनों में ही एलिजिबल हैं, टीजीटी में भी और प्राइमरी में भी, तो मेरा सिर्फ यही मेरी सिर्फ यही सलाह रहेगी कि आप प्राइमरी पे आप ज़्यादा फोकस ना करके टीजीटी पे ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि Supreme Court का डिसीज़न है और सबसे सुप्रीम डिसीज़न है, सभी को मानना पड़ता है। आगे और भी ऑप्शंस खुले हैं इसके, आ, आ, और भी विकल्प हैं, इसको दोबारा भी चैलेंज किया जा सकता है। तो आने वाले समय में क्या क्या कुछ होगा ये तो देखने वाली बात होगी। सरकार का क्या रुख होता है ये भी हमें हमारी देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा। मिलेंगे दोस्तों हम अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।